Hello friends, welcome to back my channel. आज मैं फिर से आपके छोटे छोटे नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए बहुत ही healthy and weight gain recipe लेके आई हूँ। इसे आज हम सोयाबीन से तैयार करने वाले हैं। जैसे कि सोयाबीन के अंदर में प्रोटीन, फाइबर और कैल्शियम का मात्रा भरपूर रहता है। इसे खिलाने से बेबी का हड्डियाँ मजबूत होंगी और वज़न भी तेज़ी से बढ़ेगा और साथ ही में बेबी को भरपूर मात्रा में पौष्टिक तत्व मिलेगा। तो चलिए इस हेल्दी सी एंड इजी सी रेसिपीज़ को बनाना चालू करते हैं। इस रेसिपीज़ को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने छोटा दो चम्मच चावल और यहाँ पे छोटा दो चम्मच बराबर मसूर का दाल ले लिया है। आप चाहे तो दाल और चावल का क्वांटिटी कम ज़्यादा करके भी ले सकते हैं और मसूर दाल की जगह में आप और भी कोई दाल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोनों चीज़ों को एक ही जगह मिक्सअप कर देंगे, यानी कि दाल और चावल को, और पानी मिलाते हुए इसे अच्छे से दो या तीन पानी वॉश कर लेंगे ताकि इसके ऊपर का डस्ट निकल जाए। अब हमने चावल और दाल को अच्छे से वॉश कर लिया है और इसका पानी हमने अलग कर दिया है। तो इस तरह से एक प्लेट लेंगे और फैला देंगे और पंखे का नीचे या तो फिर धूप का नीचे रख देंगे थोड़ी देर ताकि इसके ऊपर का मॉइस्चर ख़त्म हो जाए। तो हमने यहाँ पे पंखे में रख के ले लिया था और इसका मॉइस्चर सब ख़त्म हो चुका है। अब गैस ऑन करेंगे और पेन बिठाते हुए इसे ऐड कर देंगे जो दाल और चावल को हमने सुखा के लिया था। और इसी के साथ में हमें पाँच से छः पीसेस सोयाबीन को भी ऐड कर देना है और साथ ही में एक कलिया लहसुन ऐड करेंगे। लहसुन आप स्किप भी कर सकते हो और थोड़ी सी साबुत जीरा ऐड कर देंगे और सारा चीज़ों को हमें हल्का सा कलर चेंज होने तक रोस्ट कर लेना है। लगभग एक से डेढ़ मिनट हमें इसे रोस्ट कर लेना है। तो हमें यहाँ पे रोस्ट करते हुए एक मिनट से थोड़ा ऊपर हो चुका है और सारा चीज़ में अच्छे से खुशबू आने लगा है और ये कलर भी चेंज हो रहा है, बस इसे जलाना नहीं है। और इतना में ही हम अब गैस का फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इस सारा सामग्री को ठंडा होने देंगे। अब हमें मिक्सी जार ले लेना है और साथ ही में जितनी भी रोस्ट किया सामग्री मिला लेना है। मिलाते हुए इसे ढक्कन बंद कर लेंगे और दो से तीन बार अच्छे से मिक्सी चलाते हुए फाइन सा पाउडर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने जितना ज़रूरत था उतना ही यहाँ पे पाउडर तैयार कर लिया था फूड के लिए, तो आप कम ज़्यादा करके इसे बना के तैयार कर सकते हैं। अब पेन लेंगे, इसके अंदर में पिसा हुआ सारा पाउडर को मिला देंगे और साथ ही में पानी ऐड कर देंगे और साथ ही में स्वाद का हिसाब से नमक ऐड कर देंगे और थोड़ी सी ब्लैक पेपर पाउडर ऐड कर लेंगे, साथ ही में थोड़ी सी हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और एक चुटकी बराबर हींग ऐड कर लेंगे और साथ ही में छोटा एक चम्मच बराबर घी ऐड कर देंगे और सारा चीज़ों को अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे।
तो यहाँ पे सारा फ़ूड को हमने मिक्सअप कर लिया है और गैस ऑन करते हुए गैस का ऊपर में बिठा दिया है पेन को और अच्छे से चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम में लगातार चलाते हुए इस तरह से पकाना है। तो फ़ूड को यहाँ पे टोटल मैंने पकाते हुए दो से तीन मिनट हो चुका है। फ़ूड में एक उबाल आना चालू हो चुका है। तो यहाँ पे फ़ूड को चलाते हुए कंटिन्यू पकाएँगे। अब टोटल फ़ूड को यहाँ पे पकाते हुए चार मिनट हो चुका है। अब एक ढक्कन लेते हुए हमें ढकते हुए इसे और दो से तीन मिनट पका लेना है। तो यहाँ पे हमने फ़ूड को पकाते हुए टोटल पाँच से छः मिनट हो चुका है और फ़ूड धीरे धीरे गाढ़ा होने लगा है। तो फ़ूड यहाँ पे धीरे धीरे गाढ़ा फॉर्म में आने लगा है। हमने यहाँ पे फ़ूड को टोटल पकाते हुए सात से आठ मिनट हो चुका है। अगर आपको लगे कि ये फ़ूड और भी रेडी नहीं हुआ है तो आप इसमें पानी थोड़ा सा ऐड करके दोबारा से पका के ले सकते हैं। हमारा फ़ूड सात से आठ मिनट में ही बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट होके कुक हो चुका है और यहाँ पे फ़ूड गाढ़ा हो गया है। फ़ूड का कंसिस्टेंसी आप अपना बेबी का एज का अकॉर्डिंग गाढ़ा या तो फिर पतला करके दे सकते हैं। अब गैस का फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और फ़ूड को ठंडा होने देंगे। जिस जैसे फ़ूड यहाँ पे ठंडा होगा, फ़ूड और भी गाढ़ा होने लगेगा। तो लीजिए, अब हमारा हेल्दी फ़ूड बनके तैयार है। इसे आप दस महीने से लेकर दो साल तक के बच्चों को दिन में कभी भी एक बार बनाकर दे सकते हैं। इसे खिलाने से बेबी का दिल और दिमाग तेज़ रहेगा, हड्डियाँ मजबूत होंगी, वज़न तेज़ी से बढ़ेगा और ये स्वाद में भी काफ़ी लाजवाब है। अगर आप सोयाबीन बेबी को देना चाहते हैं तो इस तरह से अगर देंगे तो आपका बेबी लेने के लिए कभी भी मना नहीं करेगा। और सोयाबीन एक प्रोटीन का बहुत ही अच्छा स्रोत माना जाता है, जिसे कि बेबी का वज़न बढ़ने में काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो डियर पेरेंट्स, आज का रेसिपी आपको कैसा लगा आप भी अपने बच्चों में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ऐसे न्यू और हेल्दी रेसिपी सबसे पहले पाने के लिए मेरा चैनल को subscribe ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.